हेलो मेरे प्यारे बच्चों इस वाले वीडियो से हम लोग एकसर साइट 10.5 भी स्टार्ट करने जा रहे हैं और यहाँ पर भी आपको कुछ नई चीज़े सीखने को मिलेंगी तो जिस भी क्वेस्टन में हमारे पास जो नया थेरम यूज होगा न वह वहाँ पर मैं आपको ए बाकि जो मैं आगे की वीडियो बनाऊंगा उनका लिंक और साथी साथ अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो उसके लिए इंस्टाग्राम और टेलिग्राम का लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्रिप्सन वाक्स में प्रवाइड करा दूँगा चले स्टार्ट करते हैं यहाँ पर बोलगा है कि जो फिगर बना हुआ है 10.36 इसमें ABC जो है वो 3 पॉइंट है एक सरकल पर देखो ABC एक पॉइंट दिख रहे हैं आपको इस सरकल पर अब इसका सरकल का जो सेंटर है वो O है और जो हमारा एंगल बन रहा है BOC वो 30 डिगरी का बन रहे है यहाँ पर और सरकल में जो पार्ट होता है इसको आर्क कहते हैं तो इधर हमारा AC एक और इधर से भी हमारा दूसरे साइड जो है इतना लंबा AC इतना एक और आर्क हो जाएगा माइनर आर्क मेजर आर्क यह समयन आपको पहले ही समझा रहा है तो हमसे यह बोल रहा है कि ABC के अपोजिट अब इसका मतलब क्या हो मैं समझाता हूँ Angle subtended by an arc at the center यानि कि किसी भी आर्क के दोरा जैसे यह वाला जो हमारा आर्क है इसके दोरा center पर बनाया गया angle जो होता है वो double होता है किसके double होता है तो इसी आर्क के दोरा कहीं भी circle में दूसरे जगह पर center को छोड़ करके circle में किसी भी जगह पर जब दूसरा हमारे पास एक point जी से मिल गया तो यहाँ पर जो angle बनेगा इसका ही यह double होता है यही हमको यह theorem कहता है ठीक है फिर से समझाता हूँ कि यह जो हमारा एक arc है A, A, C मानलो यहाँ पर A, B, C complete एक arc हमारे पास है यह center में हमारे पास angle बनायागा न यह complete angle A, O, C यह पूरा का पूरा यहाँ पर यह इसका ही यह double होगा तो सबसे पहले तो अपने को A, O, C दिया नहीं हुआ है question में उसको दो पार्ट में divide करके दिया हुआ है तो पहले तो A, O, C निकालेंगे तो यह अपने को बाद में लिखोगी मैंने पहले इसलिए लिख लिए थाकि आपको मैं समझा सकूँ कि कौन सा 13 यहाँ पर यूज हो रहा है इसको अपने को थोड़ा से नीचे में लिखना पहले आप लोग यह बता देना कि हमारा जो एंगल A, O, C है उसको निकालने के लिए हम लोग एंगल A, O, B में प्लस कर देंगे एंगल B, O, C जो अपने को दो चीज़े दी हुई है तो एक हमारा 60 डिगरी का है दूसरा मारे पास 30 डिगरी का है तो एंगल A, O, C जो है वो निकल जाएगा 90 डिगरी का ठीक है अब यह वाला जो थियरम है इसको इसके बाद यहाँ पर उतार देना आप लोग एक्जाम में डैन आप लोग लिखना कि जब यह हमारा डबल होता है इसका मतब क एंगल का तो इसका डबल कर दो डबल करने क्या करते है तो से मल्टिप्लाइ कर देते हैं बस यानिए A, O, C जो होगा वो डबल हो जाएगा A, D, C के बास इसको आपको सॉल्व करना है तो A, D, C का वैल्यू निकल करके आ जाएगा तो यहाँ पर A, O, C के जगा पर 90 डिगरी होगी हमारा 45 डिगरी डिरेक्ट में इस तरीके से यहाँ पर लिग देता हूँ तो इस क्वेशन को ऐसे सॉल्व करना था, I hope आपको अच्छे समझ में आगया होगा कुछ भी डाउट हो, Instagram, Telegram का लिंक दिया है मैंने, वहाँ पर अपने डाउट समसे आप पूछ सकते हैं च मैं आपको इसी तरीकिस्दम डिटेल में समझा दूँगा, थैंक यू फूर वाचिंग